Tarot और ओशो ज़ेन की प्रिडिक्शन में क्या फ़र्क होता है? ना Tarot प्रेडिक्ट करता है, ना ओशो ज़ेन प्रेडिक्ट करता है, ना राइडर वेट प्रेडिक्ट करता है, ना ओशो ज़ेन प्रेडिक्ट करता है। प्रिडिक्शन मात्र जो है वो एक झूठ है, क्योंकि आपको समझने की ज़रूरत है, जिसका ये अर्थ हुआ कि आपका जो जीवन है वो आपके हाथ में है, इसका जो कंट्रोल है वो आपको दिया गया है कि आप जो है, आपकी जो नियति है वो किसी और के हाथ में नहीं, कि आपकी नियति जो है आपके खुद के हाथ में है। आप अपने जीवन को जो दिशा देना चाहो वो दिशा जो है दे सकते हो। जितना आप जागरूक हो जाओगे, जितना जाग जाओगे, जितना पहचान जाओगे, उस दिन जो है आप अपना लाइफ का कंट्रोल जो है किसी को नहीं दोगे। उतना जो है आप ये समझोगे कि मेरी लाइफ का कंट्रोल जो है मुझे अपने हाथ में चाहिए, मुझे वो अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट करना है जो मैं चाहती हूँ, और मुझे अपनी लाइफ में वो चीज़ नहीं चाहिए जो मैं नहीं चाहती हूँ। किसी के लिखने से, किसी के बोलने से, किसी ने आपके बारे में ये बोल दिया कि आपकी लाइफ में ये होने वाला है या वो होने वाला है, उससे जो है अब आप मुक्त हो जाओ। अब आप वो हो जाओ जो आप होना चाहते हो। अब आप वो लाइफ जो है अपने अंदर क्रिएट करो जो आप हमेशा से चाहते थे। अब दूसरों की कही हुई प्रिडिक्शन, दूसरे के कहे हुए जो है बातें जो है वो मायने नहीं रखते। अब आप जो है अपनी कहानी खुद लिखो अपनी लाइफ की, अपनी लाइफ को खुद क्रिएट करो। प्रिडिक्शन के चक्कर से बाहर आओ और अपनी लाइफ को जैसे क्रिएट करना चाहते हो वैसे क्रिएट करो। मैं सिर्फ एक चीज़ क्लियर कर दूं, Tarot में प्रिडिक्शन नहीं होती। Tarot में जो राइट वर्ड है वो है पॉसिबिलिटीज। जैसे कि हम वेदर को देख के जो है हम फोरकास्ट करते हैं। फोरकास्ट का ये अर्थ नहीं होता कि ऐसा होना ही होना है। आकांक्ष, आशंका हम जताते हैं कि ऐसी आशंका की जा रही है कि बारिश होगी या धूप निकलेगी। ये सिर्फ आशंकाएं हैं, ये सिर्फ पॉसिबिलिटीज हैं। तो जब आप इन चीज़ों को समझते हो, Tarot को गहराई में जाते हो, तो आप ये समझते हो ये सिर्फ पॉसिबिलिटीज है। और वो पॉसिबिलिटीज कुछ ऐसे कि अगर, अगर कोई व्यक्ति जो है, अगर आज की डेट में दिन रात स्मोकिंग कर रहा है, वो चेन स्मोकर है, तो उसकी हम पॉसिबिलिटी बोल सकते हैं कि इसको भाई, इसको लंग्स कैंसर हो सकता है। वो सिर्फ एक पॉसिबिलिटी है, वो श्योरिटी नहीं है, क्योंकि अभी भी इस हाथ, इसके, इस व्यक्ति के हाथ में है कि वो अपने आप को जो है वो उस स्थिति में जाने से रोक सके। कल को वो स्मोकिंग बंद कर सकता है तो फिर उसके अंदर ये सब कुछ नहीं घटेगा। लेकिन Tarot आपकी अभी की पॉसिबिलिटी बोलता है, उस अभी की पॉसिबिलिटी को देख के आपके बारे में बोल सकता है कि भैया आप इस डायरेक्शन में जा रहे हो, जिस तरह का जीवन आप जी रहे हो, आपके साथ ये जो है घटने, आपके साथ ये सब कुछ घट जाएगा। अगर आप इससे आप, अपने आप को बचाना चाहते हो तो अभी चेत जाओ, अभी जाग जाओ।
तो टैरो का मतलब ये है कि टैरो आपको जगाने के लिए है, टैरो आपको जो है शीशा दिखाता है, टैरो आपको अपनी लाइफ के बारे में बताता है कि आपके साथ क्या घट रहा है। जब आप जाग जाते हो, जब आप देख लेते हो, तो आप उससे जो है अपने आप को करेक्ट कर लेते हो कि अगर आप गलत रास्ते जा रहे हो तो अपने आप को बचा लोगे। तो टैरो अपने आप में बहुत ब्यूटीफुल टूल है अपनी लाइफ को संवारने का, अपने जीवन को एक, एक ब्यूटीफुल डायरेक्शन देने का और अपनी लाइफ को एक ऐसी, एक इस तरह से क्रिएट करने का जो आप हमेशा से जो आप अपनी लाइफ चाहते हो। तो सबसे पहले तो अपने अंदर ये डिसाइड करो कि किस तरह की लाइफ आपको चाहिए, क्योंकि आप ही अपनी लाइफ को क्रिएट करते हो और जैसा चाहोगे लाइफ जो है वैसी क्रिएट होनी शुरू हो जाएगी। तो आज की डेट में अगर आप सोचते हो कि मुझे जो है, समझो फॉर एग्जांपल कि मुझे जो है इतना इस मुकाम पे पहुंचना है, एक छोटे से एग्जांपल कि मुझे 10 लाख रुपया चाहिए। अब ये 10 लाख रुपया जो है आपने अगर सोच लिया, अपने अंदर बिलीव कर लिया, तो बड़ा नेचुरली आपकी ऊर्जा जो है वो काम करना शुरू कर देती है। दूसरी तरह अगर आप अपने, अपने आप को ये सोच लो कि मैं तो भिखारी हो जाऊंगा, मेरे पास पैसे नहीं है, तो आपकी ऊर्जा आपको भिखारी बना देती है। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि सोच समझ के कि आप अपनी लाइफ में क्या क्रिएट करना चाहते हो, अपनी लाइफ में क्या होना चाहते हो। हर विचार का जो है ना कहीं ना कहीं कॉन्सिक्वेंस है। इसलिए इस तरह की किताबें हैं, बड़ी सोच का बड़ा जादू, थिंक बिग, इस तरह की सब बुक्स हैं, वो आपको सिर्फ चेताने के लिए हैं कि जो आप सोचते हो आप वो हो जाते हो। तो अच्छा सोचोगे, पॉजिटिव सोचोगे तो वो ही हो जाओगे। फिर ये प्रेडिक्शन के चक्कर में कौन पड़ता है, किसको चाहिए प्रेडिक्शन, किसी के कहने की क्या मैटर करता है? हाँ, guidance मैटर करती है। guidance भी उस व्यक्ति की मैटर करती है जो सिंपली जो है आपको प्रेडिक्शन नहीं देगा, आपको पॉसिबिलिटीज की बात करेगा और आपसे वही बात करेगा जितना जरूरी है, जितना आपको जो है बताना चाहिए, जिससे जो है आपकी लाइफ ट्रांसफॉर्म हो सकती है। तो इंपॉर्टेंट बस यही है कि आपको प्रेडिक्शन में नहीं अटकना, आपको अपनी लाइफ की पॉसिबिलिटीज को समझना है और अगर आपको लगता है कि वो नेगेटिव पॉसिबिलिटी है तो उसको पॉजिटिव में कन्वर्ट कर देना है। यहाँ इसी क्षण में जो है वो जो बीज जो है हम बोएंगे वो जो है आगे जो है उसी तरह के जो है हमारे पास रिजल्ट आ जाएंगे। तो अगर आपको लग रहा है कि आगे जो है नीम, अगर कुछ कड़वी चीज जो है आपके मुंह में आने वाली है, तो अभी से उसके ऊपर काम कर लो, अभी से उसको चेंज करना शुरू कर दो। क्यों अपने आप को जो है नेगेटिव स्टेट में लेके जाए? एक बार रियलाइज हो जाए कि हम गलत जा रहे हैं तो इसी क्षण इसको बदलें।
तो टैरो को अगर यूज करना है तो इस, इस तरह की पॉसिबिलिटी के लिए यूज करना है, ना कि इस, ये, इसको प्रिडिक्शन की तरह। और इस तरह से मार्केट में लोग बैठे हुए हैं, आपको प्रिडिक्शन दे रहे हैं आपको, और आप भी उनकी बातों को बिलीव कर रहे हैं, ये सोचे समझे बिना कि आपके भीतर खुद, आपके भीतर जो है एक परमात्मा बैठा हुआ है कि आप जिस तरह की जिंदगी चाहते हो वो आप क्रिएट कर सकते हो, लेकिन आपने अपना कंट्रोल जो है दूसरे को दे रखा है कि दूसरे आपकी लाइफ के बारे में डिसाइड करें। आप जो है बहुत कुछ हो सकते हो, आप वो हो सकते हो जो आप हमेशा से होना चाहते थे, लेकिन ये कंट्रोल जो है आपको अपने पास हाथ में वापस लेना पड़ेगा। अगर आपने वो कंट्रोल नहीं लिया तो आपका जीवन जो है, फिर अगर आपके जीवन में धन भी आ जाएगा तो वो उस धन का कोई मतलब नहीं है। अगर आपके जीवन में सक्सेस भी आ जाएगा, उस सक्सेस का कोई अर्थ नहीं है, क्योंकि वो सक्सेस जो है आपने खुद जो है चाहा नहीं है, वो तो आपको किसी ने दे दिया और कल को फिर वही सक्सेस कोई ले भी लेगा। तो अपनी लाइफ में वो क्रिएट करो जो तुम करना चाहते हो, उसका कंट्रोल अपने हाथ में ले लो, अपनी जिम्मेवारी अपने हाथ में ले लो, दूसरे के ऊपर जो है अब डिपेंडेंसी छोड़ दो। तो जब हम बात करते हैं प्रेडिक्शन की तो हम कहीं ना कहीं दूसरे के ऊपर डिपेंड हो जाना चाहते हैं, तो इससे जो है बाहर आ जाओ और अब अपना कंट्रोल जो है अपने हाथ में ले लो।